हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel veer buildhouse engineering में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप मकान बना रहे हैं तो आप अक्सर एक जगह फंस जाते हैं सीढ़ियों की जगह, यानी staircase या stair. आपको एक समस्या आती है कि मुझे राइज कितना, ट्रेड कितना। अगर आपको और आसानी से समझना है तो आप देखिए कि आपको जो चढ़ाव आप लेते हैं वो कितना रखना है, आप जो पैर रखते हैं वो कितना रखना है। यहाँ पर हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। आप अगर आर्किटेक्ट हैं, इंजीनियर है, सिविल इंजीनियर, तो आप लोग शायद कैलकुलेशन जानते होंगे, लेकिन जो खुद अपना मकान बनाते हैं तो वो नहीं समझ पाते। आज के वीडियो में हर एक चीज़ क्लियर कर दूंगा, आप किस तरह से कैलकुलेशन कर सकते हैं और आप बहुत ही आसानी से इसको मिनटों में आप कैलकुलेट करके निकाल लेंगे। आप अपने मोबाइल से भी निकाल कर बता सकते हैं किसी को कि कितना आपका राइज आएगा, कितना ट्रेड आएगा। ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। सीधा हम वीडियो में चलेंगे, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम। टॉपिक है हमारा how to calculate number of rise and tread, यानी नंबर ऑफ ट्रेड। ये इन staircase यानी कि जो सीढ़ियां होती है उसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको ये समझ लेना चाहिए कि राइज और ट्रेड क्या है, बेसिक चीज़ है। अगर staircase के बारे में आप अगर बात करेंगे कि इसकी क्वांटिटी कैसे निकालते हैं, रेनफोर्समेंट क्या डालते हैं, किस तरह से और डिटेल चाहिए तो उसको भी पूरे वीडियो में या फिर मैं एक प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन आपको कमेंट्स करके बताना पड़ेगा कि आपको वीडियो चाहिए या नहीं, क्योंकि अगर आपको चाहिए तो हम आपके लिए लेकर आएंगे। ये चीज़ समझ लीजिए, वर्टिकल लाइन इज राइज, ये फर्स्ट पॉइंट आपको समझना होगा। Vertical line is rise and horizontal line is tread. अब ये चीज़ तो मैंने बता दिया जो लिखी हुई है, लेकिन आप यहां पर समझिए, ये मान लीजिए आपका टोटल एक सीढ़ियों का हिस्सा है। अब यहां पर ये सीढ़ियों का हिस्सा है, इसमें ये जो है आपका एक सीढ़ी अगर ऐसी रहती है तो ये जो है हमारा, या उठान कह सकते हैं इसको हिंदी में, उठान लिख भी देता हूं मैं, ये होता है हमारा राइज, ये होता है हमारा राइज। और अब जिस पर हम पैर रखेंगे, यानी कि ये चीज यहां पर, ये चीज जिस पर हम पैर रखेंगे, ये पैर रखने के लिए मैं लिख देता हूं पैर रखने वाला, ये जो पैर रखने वाला हिस्सा है ये होता है हमारा ट्रेड। ट्रेड यहां पर भी वही चीज है आपको देखने को मिलेगी, यहां पर भी आपको वही चीज मिलेगी देखने को कि यहां पर जो हमारा उठान है ये है राइज, यानी कि वर्टिकल लाइन इज राइज, और ये हॉरिजॉन्टल जो है हमारा ये है ट्रेड। तो ये चीज आपको यहां से क्लियर हो गई कि राइज क्या है और ट्रेड क्या है। थोड़ा सा मैं धीरे इस कारण बता रहा हूं कि ये चीजों में कंफ्यूज आप हो जाते हैं, तो आप कंफ्यूज ना हो इस कारण मैं बहुत ही बारीकी और बेसिक तौर पर आपको बता रहा हूं कि आपके दिमाग में फिर लाइफ टाइम कंफ्यूजन ना रहे कि आपको कैसे करना है। अब हमें निकालना क्या है यहां पर कि कितने नंबर आएंगे राइस, कितने नंबर ट्रेड आएंगे। तो अब उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले ये चीज आप समझ लिए हैं, ये चीज मैं यहां से हटा देता हूं। अब देखिए ये आपके पास एक building है, टोटल ये हमारे पास एक building हो जाती है। अब इस building में हमें यहां से क्या बनाना है, staircase बनाना है। हमें कुछ इस तरीके से हम staircase लेकर जाएंगे। Stair हम यहां से लेकर जाएंगे stair इस तरीके से, लेकिन ऐसे तो हम सीधे चढ़ा नहीं सकते, नहीं तो वो रैंप बन जाएगा। रैंप के बारे में भी कभी और वीडियो पर बताऊंगा किस तरह से स्लोप दिया जाता है। आज stair देखिए, stair जो है हमारी इस तरीके से हो गई, लेकिन राइट ट्रेड मतलब कुछ हमें इस तरीके से बनाना होगा। अब यहां पर हमारे पास है building की हाइट कितनी है, 10 फीट 6 इंच टोटल building. मान लीजिए आपकी building की हाइट ज्यादा है, ऐसा नहीं है कि ये 10 फीट 6 इंच मैंने जो लिखा हूं वही रहेगी। आपकी building की हाइट मान लीजिए यहां पर 11 फीट है, 12 फीट है, 15 फीट है, 14 फीट है, 18 फीट है, तो आप उसको ही कैलकुलेट कीजिए। जरूरी नहीं आप 10 फीट 6 इंच ही रखें। यहां पर क्या चीज छूट जाएगी आपकी, आपकी यहां पर स्लैब जो है, स्लैब आपकी मान लीजिए 5 इंच है, 4 इंच है, 6 इंच है, तो ये जो स्लैब है, स्लैब की थिकनेस वो यहाँ पर आपको छोड़ना होगा। एक चीज आप ध्यान रखिएगा। नीचे फ्लोर होगा आपको, फ्लोर वगैरह भी हम आगे बात करेंगे। देख लीजिए यहां पर कितना हो जाता है हमारा 10 फीट 6 इंच। क्या हो जाता है हमारा गिवन डाटा में मैं ले लेता हूं building हाइट। building हाइट कितनी ले लिया मैंने, 10 फीट 6 इंच। यहां पर देखिए अब हमारे पास ये एक स्पेस हो गया। मान लीजिए हमें building की हाइट तो पता है, लेकिन हम एक जगह से दूसरी जगह तक लेकर जाएंगे, मतलब कितनी जगह में चढ़ाना है हमें, कितना पोर्च है हमारे पास, कितना स्पेस है, ये चीज के लिए क्या करेंगे। तो आपको पता होता है कि मेरे पास लगभग मान लीजिए 8 फीट जगह है, 10 फीट है, 12 फीट है, 15 फीट है, मुझे इतनी जगह में ही लेकर जाना है आपकी stair. मैं अगर स्ट्रेट stair बना रहा हूँ, इसमें देखिए stair बहुत टाइप की होती है आपकी, आपने U shape, straight, dog well, बहुत सारी होती है, लगभग 5-7, लेकिन उनमें से हम ये स्ट्रेट की बात कर रहे हैं। आप कहते हैं तो उनके लिए भी हम वीडियो लेकर आ जाएंगे। अब देखिए यहां से यहां तक हमारे पास एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए टोटल हमारे पास 15 फीट है। अब ये 15 फीट क्या है, ट्रेड स्पेस, यानी कि टोटल हमारे पास जो स्पेस है वो 15 फीट का है। 15 फीट स्पेस में हमको लेकर जाना है क्या, टोटल हमको राइज और ट्रेड बनाना है, तो हमारे पास ये चीज भी एक गिवन डाटा है, समझ लीजिए, जो हमें ऑलरेडी पता है 15 इंच। अब हमें एक चीज यहां पर मानना है, क्या मानना है, एज्यूम करना है, समझ लीजिए आप हमें कि राइज, राइज यानी कि ये उठान, हमें उठान कितना रखना है। जनरली 6 इंच मैंने यहां पर लिया हूं, आप अगर चाहते हैं तो मैं यहां पर आपको बता देता हूं, ये हम 6 इंच ले सकते हैं, 7 इंच ले सकते हैं, 8 इंच भी ले सकते हैं। देखिए ये अलग-अलग कंडीशन के हिसाब से लेना है आपको, ऐसा नहीं है कि मैंने यहाँ पर बता दिया आपको आपने वही छाप दिए। देखिए क्या करना है यहाँ पर, ये डिपेंड करेगा। मान लीजिए आप हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल पे अगर मान लीजिए आपने उठान ज़्यादा दे दिए या राइस ज़्यादा दे दिए, मैं दोनों लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपने राइस ज़्यादा दे दिए और वहाँ पर क्या मरीज जाते हैं, तो आपने वहाँ पर 8 इंच की दे दिए मान लीजिए राइस, तो मरीज चढ़ ही नहीं पाएंगे हॉस्पिटल में, तब आपको वहां पर 5 इंच करना पड़ेगा, 6 इंच करना पड़ेगा, कितनी स्टोरी है उस हिसाब से। मान लीजिए अगर यंग की जगह है या कोई ऐसी चीज बन रही जिम वगैरह का, तो आप वहां पर अगर मान लीजिए 7 इंच 8 इंच भी दे देते तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वहां पर आसानी से जा सकते हैं। तो ये चीज आपको अपने ऊपर समझना पड़ेगा, एज्यूम करना पड़ेगा कि मुझे राइस कितना देना है। लेकिन जनरली 6 इंच 7 इंच तक देते हैं एक साधारण तौर पर जो सभी घर बनाते हैं। आपने 6 इंच यहां पर ले लिए हैं। अब यहां पर आगे क्या बात आती है समझिए, सॉल्यूशन हम यहां से स्टार्ट करते हैं। नंबर ऑफ राइज, हमें अब क्या निकालना है, नंबर ऑफ राइज। अभी तक हमने सिर्फ एक राइज की बात की है, यहां पर ये 6 इंच क्या है, एक राइज है। मतलब मान लीजिए यहां से यहां तक जो है, तो मैंने सिर्फ एक यहां से इसकी बात किया हूं मैंने। अभी अगर मैं इधर लेता हूं तो इसकी कोई बात नहीं, सिर्फ एक की है यहां पर बात। तो एक राइज जो है वो हमने निकालना है अभी कि टोटल नंबर ऑफ राइज कितने आएंगे। एक राइज यहां पर हो चुका है। Height of building, height of building यानी कि ये हाइट ऑफ building हो जाती है हमारे पास, हाइट ऑफ building, ये हमारे पास हाइट ऑफ building कितनी है, 10 फीट 6 इंच यानी 6 इंच। अब यहां पर हमें लेना है राइज, राइज यहां पर कौन सा लेना है, ये जो हमने लिए हैं 6 इंच वाला। तो मैं यहां पर करता हूं 10 फीट 6 इंच, 10 फीट 6 इंच जो हमारे पास ये था, ठीक है। 6 इंच हमने जो एज्यूम किए हैं वो ले लिए हमने। इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास आता है 21 नंबर ऑफ राइज, यानी कि 21 राइज आ गए हमारे पास। अब देखिए आप यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूज होते हैं, 99% लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन आ जाता है, अगर शायद 1% के दिमाग में ना आए। 10 फीट 6 इंच मतलब 1 फीट बराबर 12 इंच। अब 1 फीट बराबर 12 इंच होता है तो 10 फीट बराबर मैं 12 का मल्टीप्लाई कर देता हूं, यानी कितना हो जाता है यहां पर 120 इंच, मैं इंच में बात कर रहा हूं, और ये 6 इंच तो ऑलरेडी है आपका, प्लस 6 इंच बराबर कितना हो जाता है आपका 126 इंच, मतलब 126 इंच। अब 126 इंच का मैं 126 इंच का मैं डिवाइड करता हूं किस पे, 6 इंच पर, तो आपका कितना आ जाता है 2 1, यानी कि 21। तो ये 21 यहां से आया है, इस कारण यूनिट में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ये चीज आप समझ लीजिए। 21 नंबर। अब मुझे क्या निकालना है, राइज हो चुके हैं मेरे कि मेरे घर पे कितने राइज आ रहे हैं, 21 राइज आ रहे हैं। अब मैं देखता हूं नंबर ऑफ ट्रेड सेकंड, तो number of tread number of rise minus one, मतलब जो निकले हैं उससे माइनस वन करना है, यानी कि 21 माइनस वन होगा हमारा, 21 माइनस वन बराबर हमारा 20 नंबर, यानी कि हमारे ये आ जाते हैं 20 नंबर ट्रेड। यहां पर राइज हमारे आ गए 21 और 20 आ गए हमारे ट्रेड। अब एक कम क्यों किए हमने माइनस, एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं, ये भी एक क्वेश्चन आ जाता है आपके दिमाग में, क्योंकि बहुत सारे इंटरव्यू में आ जाते हैं, सिविल इंजीनियर्स परेशान होते हैं, तो ये क्वेश्चन कुछ ऐसे मैं बीच से आपको बता रहा हूं, वो चीज आप ध्यान से देखिए। नंबर ऑफ राइज में हम कम इस कारण किए क्योंकि यहां पर आपका ये है, तो यहां पर नीचे एक चला जाता है, ठीक है। हमने यहां पर क्या निकाले, number of tread, number of tread में राइज माइनस वन, ट्रेड मतलब हमारा ये है, ठीक है। अब यहां पर हमने एक ट्रेड लिए, दूसरा ट्रेड यहां पर आया हमारा, तीसरा ट्रेड यहां पर आया, लेकिन अब यहां पर ट्रेड आएगा क्या, नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, क्योंकि यहां पर तो ऑलरेडी स्लैब है आपकी, ऑलरेडी स्लैब लग चुकी है, तो स्लैब लग चुकी तो स्लैब को आप कैसे कहोगे कि ये ट्रेड है, नहीं कहोगे ना। इसके कारण ही ये यहां पर हमने माइनस किए हैं एक का। ये चीज आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए कि ये डाउट आपको बिल्कुल ना आए। अब देखिए यहां पर क्या होता है कि नंबर ऑफ हमने 20 निकाल लिए हैं। अब बात आती है कि ट्रेड, हमारे पास ये राइस जो है ये तो 6 इंच ले लिए, लेकिन ट्रेड कितना दे हम एक, टोटल हमारे पास क्या चीजें हो चुकी है अभी कि मेरे पास राइस कितने आना है, 21 आना है, मतलब टोटल यहां से यहां तक मेरे पास कितने आना है राइज, 21 आना है। ट्रेड कितने आना है, 20 आना है। ये टोटल जगह है, पूरी बिल्डिंग की बात है। लेकिन यहां पर राइज एक, एक राइज मैंने कितना लिया, 6 इंच। अब ट्रेड में कितना लूं, क्वेश्चन मार्क है, तब आएगा हमारा कितना लेना होगा कि इतना आ जाए ये टोटल 21 और 20 नंबर। तो उसके लिए क्या करना है हमें, ट्रेड, ट्रेड स्पेस, यानी कि हमारे पास ट्रेड स्पेस यानी यहां से यहां तक मैंने बताया था आपको ये वाला कि जितनी भी जगह लेना है आपको, टोटल कितनी जगह में मुझे ऊपर चढ़ाते हुए लेकर जाना है, वो total tread space number of tread, number of tread यानी कि 20, 20 कहां से आया, ये आया आपका 20, नंबर ऑफ ट्रेड जो निकला है, मतलब राइज माइनस वन किए थे टोटल, तो ये हमारा ट्रेड आया था और ये ट्रेड हमारा टोटल में लेकर जाना है, तो हमने उसका डिवाइड किया, यानी कि 15 फीट क्या है, हमने नंबर ऑफ, ये हमारा नंबर था याद रखिए, और ये हमारा फिट है, तो यहाँ पर आ जाता है 9 इंच। अब मेरे हिसाब से आपको यहाँ पर तो कंफ्यूज नहीं होगा या कंफ्यूजन नहीं होगा कि ये कहाँ से आया। 15 फीट को मैं अगर इंच में कन्वर्ट करता हूँ तो 12 कर दिया मैंने, तो आपको यहाँ पर पता चल गया होगा कि कितना आएगा। अगर मैं इसका 1 फीट बराबर 12 इंच मैंने पहले ही बताया, तो इस हिसाब से आपके कितने आ जाते हैं, टोटल आ जाते हैं आपके 9 इंच। तो ये चीज़ तो आप देख सकते हैं, उस पर ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे हम एक ही चीज़ को बार-बार बता के। देखिए यहाँ पर हम 9 इंच का हमारे पास क्या आ जाता है, ट्रेड, यानी कि हमको अब क्या मिल चुका है, rise 6 inch, tread 9 inch और इनका यहाँ पर 9 इंच, मतलब राइज ट्रेड और सब कुछ कैलकुलेशन हमें मिल चुका है यहाँ पर। अब फर्स्ट नंबर ऑफ ट्रेड हमारे आ गए हैं कितने, 21 नंबर। हमको यहाँ पर जो बनाना है वो बना लेंगे हम। नंबर ऑफ ट्रेड 20 नंबर, ट्रेड 9 इंच और ये 6 इंच है हमारे राइज। मतलब इस हिसाब से अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको ये देखिए हमारा क्या था, ट्रेड था, तो एक ट्रेड, दो ट्रेड, 3 4 5 6, यहाँ पर तो आएगा नहीं। यहाँ से अगर आप लेते हैं riser तो 1 2 3 4 5 6 7, ये आपके क्या हो गए राइज, इस कारण। तो कुछ इस तरीके से आप फिर बना सकते हैं, टोटल ये आपके पास आ जाता है। तो ये यहाँ पर हमारा कैलकुलेशन पूरा हो जाता है, जिससे आप आसानी से निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। कहीं भी आपको डाउट है तो आप कमेंट्स करें, हमसे बात करें। नीचे आपको वेबसाइट और इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप विजिट कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगता कंटेंट तो आप हमें बताएं, अगर और कोई वीडियो चाहिए तो भी बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ अपने ग्रुप में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।